ये नजारा वाकई अद्भूत है और आपका ये उच्छा भी अद्भूत है मैं जब से यहाँ पैर रखा है आप ठकते ही नहीं है आप सभी पोलेंड के अलग-अलग हिस्सों से आये हैं सबकी अलग-अलग भाषा हैं बोलिया हैं खान-पान हैं लेकिन सब भारतियता के भाव से जुड़े हुए है आपने हाँ इतना शांदार स्वागत किया है मैं आप सभी का पोलेंड की जनता का इस स्वागत के लिए बहुत आभारी हुए साथियों पिछले एक हपते से भारत के मीडिया में आप ही लोग चाहे हुए हैं पोलेंड के लोगों की खूप चर्चा हो रही है और पोलेंड की विजह में भी बहुत कुछ बताया जा रहा है और एक हाइड लाइन और भी चल रही है और मीडिया में बताया जा रहा है कि 45 साल बार भारत का कोई प्रधान मंत्री पोलेंड आया है बहुत सारे अच्छे काम मेरे नसिब में है कुछ मैने ही पहले मैं ऑस्ट्रिया गया था वहाँ भी चार दसक बाद भारत का कोई प्रधान मंत्री वहाँ पहुचा था ऐसे कई देश हैं जहां दसकों तक भारत का कोई प्रधान मंत्री पहुचा नहीं है लेकिन अब परिस्तितियां दूसरी है दसकों तक भारत की निती थी कि सारे देशों से समान दूरी बनाए रखो आज के भारत की निती है सारे देशों से समान रूप से नज्दी की बनाओ आज का भारत सबसे जुड़ना चाहता है आज का भारत सब के विकास के बाप करता है आज का भारत सब के साथ है सब के हित की सोचता है हमें गर्व है कि आज दुनिया भारत को विश्व बंधू के रूप में सम्मान दे रही है आपको मिया यह यह नुबाव आ रहा है ना मेरी जानकारी सही है ना साथियों हमारे लिए यह जीयो पॉलिटिस का नहीं है बल्कि समस्कारों का वेल्यू का विश्व है जिनको कहीं जगह नहीं मिली उनको भारत ने अपने दिल और अपनी जमीन दोनों जगस्थान दिया है यह हमारी विदासत है जिस पर हर भारती एक गर्व करता है पॉलिट तो भारत के इस सनातन भाव का साक्षी रहा है हमारे जाम सहाब को आज भी पॉलिट में हर कोई दोबरे यहने गुड महराजा के नाम से जानता है वर्ड वर्ड टू के दोरां जब पॉलेन मुश्किलों से घिरा हुआ था जब पॉलेन के हजारे महलाएं और बच्चे शरण के लिए जगर जगर बटकते थे तब जाम सहाब दिगविजे सी रंजीत सी जाड़े जाड़े आगे आए उन्होंने पॉलिस महलाओं और बच्चों के लिए एक विशेश कैम्प बनवाया था जाम सहाब ने कैम्प के पॉलिस बच्चों को कहा था जैसे नवा नगर के लोग मुझे बापू कहते हैं वैसे ही मैं आपका भी बापू हूँ साथियों मेरा तो जाम सहाब के परिवार से काफी मिलना जुलना रहा है मुझे पर उनका अपार्स ने रहा है कुछ मैंने पहले भी मैं वरतमान जाम सहाब से मिलने गया था उनके कमरे में पॉलेंट से जुड़ी एक तस्वीर आज भी है और मुझे देखकर अच्छा रखता है कि जाम सहाब के बनाए रास्ते को पॉलेंट ने आज भी जीवन्त रखा है दो दसक पहले जब गुजरात में बीशन भुकम पाया था तो जाम नगर भी उसकी चपेट में आ गया था तब पॉलेंट सबसे पहले मदद के लिए पहुंचने वाले देशों में से एक था यहाँ पॉलेंट में भी लोगों ने जाम सहाब और उनके परिवार को भरपूर सम्मान दिया है यह प्यार वार्थों में गुड महराजा स्क्वाइर में साप साप दिखता है कुछ देर पहले मुझे भी दोबरे महराजा मेमोरियल और कोलापूर मेमोरियल के दरसन का सोभा के मिला है इस अब इसमान ये घड़ी में मैं एक जानकारी भी आपको देना चाहता हूँ भारत जाम साप मेमोरियल यूथ एक्षेंट प्रोग्रेम शुरू करने जा रहा है इसके तहट भारत बीस पोलिस युवाओं को हर साल भारत आने के लिए आमंत्रित करेगा इससे भारत के बारे में पोलिन के युवाओं को और ज्यादा जानने का मोका मिलेगा महारास्टा चा नागरिकान चा आणि मराटी संस्कूर्थी चे प्रती पोलेंचे नागरिकानी व्यत्य के लेंगा मेला हा सम्माना है मराटी संस्कूर्थी मानव धर्मा आचरनाला सरवात अधिक प्राधान ने आहा है छत्रपती सिवाजी महाराज की प्रेयना से कुलापूर की रोयल फैमिली ने बली बड़े में पोलेंची महलाओं और बच्चों को शरण दी थी वहाँ भी एक बहुत बड़ा कैम बनाया गया था पोलेंच की महलाओं और बच्चों को कोई तकलिफ ना हो इसके लिए महाराज्टर के लोगों ने दिन राप एक कर दिया था साथियों आज ही मुझे मॉन्टे कसिनो मेमोरियल पर भी सरद्धान जी देने का अफसर मिला है यह मुमोरियल हजारों भारतिय सैनिकों के बलिदान को भी उनकी भी याद दिलाता है यह इस बात का भी प्रमाण है कि कैसे विश्व के हर कोने में भारतियों ने अपना कर्तव निभाया है 21 सदी का आज का भारत अपनी पुरानी वेल्यूश अपनी विरासत पर गर्व करते हुए विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है आज दुनिया भारत को उन खुबियों के करण जानती है जिसे भारतियों ने सारी दुनिया के सामने साबित करके दिखाया है हम भारतियों को efforts, excellence और empathy के लिए जाना जाता है हम दुनिया में जहां भी जाते हैं हम भारत के लोग maximum efforts करते दिखाई देते entrepreneurship हो, caregivers हो, यह हमारा service sector हो भारत के अपने efforts से अपना और अपने देश का नाम रोशन कर रहे हैं यह मैं आपकी बाद पता रहा हूँ आपको लगता हो जाना कि भै किसी तीस पे देश की बात करें पूरी दुनिया में भारती excellence के लिए भी पहचाने जाते हैं IT sector हो या भारत के doctors हो सभी अपने excellence से चाहे हुए हैं और कितना बड़ा group तो मेरे सामने ही मोजूद है साथियों हम भारतियों के एक पहचान empathy भी है दुनिया के किसी देश में संकट आएं भारत पहला देश होता है जो मदद के लिए हाथ बढ़ाता है कोवेर आया सो साग की सबसे बड़ी आपदाई तो भारत ने कहा humanity first हमने दुनिया के एक सो पचास से जादा देशों को दवाईयां और वेट्सिन भीजी दुनिया में कहीं भी भूकम पाता है कोई प्राकृतिक आपदा आती है भारत का एकी मंत्र है humanity कहीं युद्ध हो तो भारत कहता है humanity और इसी भाव से भारत दुनिया भर के नागरिकों की मदद करता है भारत हमेशा फॉर्स रिस्पॉंडर के रुपे सामने आता है साथियो भारत बुद्ध की विरासत वाली धरती है और जब बुद्ध की बात आती है तो जो युद्ध नहीं शांती पर विश्वास करती है और इसलिए भारत इस रीजन में भी स्थाई शांती का एक बड़ा पैरोकार है भारत का मत एकड़म साब है ये युद्ध का यूग नहीं है ये उन चिनोतियों से निपटने के लिए एक जूट होने का समय है जिन से मानवता को सबसे बड़े खत्रे है इसलिए भारत डिप्लोमसी और डायलोग पर बलत दे रहा है